हेलो प्यारे बच्चों, कक्षा सातवीं गणित की प्रश्नावली तेरह दशमलव तीन में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे प्रश्न संख्या चार। प्रश्न संख्या एक से तीन तक हम पिछले वीडियो में कर चुके हैं। प्रश्न संख्या चार है, निम्नलिखित कथनों में प्रकट होने वाली आने वाली संख्याओं को मानक रूप में व्यक्त कीजिए। तो यहाँ पर हमें बहुत से पार्ट दे रखे हैं और यहाँ पर हमें क्या करना है बच्चों, संख्याओं को मानक रूप में लिखना है। किसमें लिखना है? मानक रूप में। जैसे हमने प्रश्न संख्या तीन में किया था, तो मानक रूप में कैसे लिखेंगे? मानक रूप क्या होता है? दी गई संख्या को एक और दस के बीच की किसी संख्या के दशमलव रूप में और दस की घात के गुणनफल के रूप में लिखना ही क्या कहलाएगा? मानक रूप। तो यहाँ पर हम बारी बारी से प्रत्येक पार्ट को हल करेंगे। ए पार्ट है बच्चों, पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी दे रखी है हमें मीटर के अंदर, तो दूरी हमें दी हुई है मीटर के अंदर, ये दूरी हमें दी हुई है, इसको हमें मानक रूप के अंदर लिखना है। तीन दशमलव आठ चार गुणा, अब देखिए यहाँ पर दशमलव के बाद कितने अंक हैं? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो तीन दशमलव आठ चार गुणा दस की घात आठ मीटर, ये इसका मानक रूप हो जाएगा। बी पार्ट है, निर्वात स्थान में प्रकाश की चाल हमें दे रखी है, प्रकाश की चाल है वो हमें दी हुई है, वो हमारे पास मीटर प्रति सेकंड, इसको हमें लिखना है मानक रूप के अंदर। तो बच्चों यहाँ पर क्या करेंगे, तीन गुणा, अब यहाँ पर अकेला तीन है, एक ही अंक है वैसे यहाँ पर ये जीरो के अलावा, तो इसको हम तीन दशमलव जीरो भी लिख सकते हैं, तीन भी लिख सकते हैं, गुणा दस की घात, अब देखो तीन के बाद यहाँ पर हमारे पास अंक हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड, ये इसका आंसर हो जाएगा। सी पार्ट है, पृथ्वी का व्यास इतना मीटर है हमें दिया हुआ है, इसको हम लिखेंगे एक के बाद लगाएंगे दशमलव, दो सात पाँच छः, जितने भी यहाँ पर जीरो के अलावा अंक हैं वो सब लिख लेंगे दशमलव के बाद, गुणा दस की घात। अब देखिए यहाँ पर दशमलव के बाद कितने अंक हैं, दशमलव हमने लगाया यहाँ पर, इसके बाद है एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो दस की घात हो जाएगी सात मीटर। इस तरह से इसको हमने लिखना है। डी पार्ट है सूर्य का व्यास, ये हमें दिया हुआ है इतने मीटर में, इसको हम लिखेंगे, ये हमारे पास मानक रूप में हो जाएगा एक दशमलव चार गुणा, अब देखो चार के बाद सिर्फ जीरो जीरो है तो हम एक दशमलव चार चार तक लिखेंगे। आगे देखिए अब दशमलव के बाद कितने अंक रहेंगे, दशमलव हमारा लग गया एक के बाद, उसके बाद अंक हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो दस की घात हो जाएगा नौ मीटर। ई पार्ट है एक आकाश गंगा में औसतन इतने तारे हैं, तो यहाँ पर हमारे पास जीरो के अलावा सिर्फ एक है, तो एक गुणा दस की घात। अब देखिए कितनी जीरो है, दो और तीन पाँच और तीन आठ और तीन ग्यारह, तो दस की घात ग्यारह, ये इसका आंसर हो जाएगा। एफ पार्ट है विश्वमंडल या सौरमंडल इतने वर्ष पुराना आंकलित किया गया है। तो बच्चों यहाँ पर सौरमंडल की आयु दे रखी है हमें, इसको हमें लिखना है मानक रूप में। तो यहाँ पर हम करेंगे एक, एक के बाद लगाएंगे दशमलव, फिर यहाँ पर जीरो के अलावा सिर्फ दो है तो दो को लिखेंगे गुणा दस की घात। अब देखिए दशमलव यहाँ लगा हमने एक के बाद, उसके बाद हमारे पास अंक हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो दस की घात दस हो जाएगा, ये इसका मानक रूप होगा। जी पार्ट है आकाश गंगा के मध्य से सूर्य की दूरी इतने मीटर आकलित की गई है, हमें दूरी दे रखी है, इसको लिखेंगे हम मानक रूप में। यहाँ पर जीरो के अलावा सिर्फ तीन है तो तीन गुणा दस की घात। अब देखिए कितनी जीरो है यहाँ पर, तीन के बाद कितने अंक हैं, दो तीन पाँच और तीन आठ और तीन ग्यारह और तीन चौदह और तीन सत्रह और तीन बीस, कितने हो जाएंगे हमारे पास ये बीस, तीन छः नौ बारह पंद्रह अठारह और दो बीस, तो दस की घात बीस मीटर, ये हमारा उत्तर हो जाएगा। एच पार्ट है एक दशमलव आठ ग्राम भार वाली पानी की एक बूंद में इतने अणु होते हैं। ये हमें अणुओं की संख्या दी हुई है, इसको हम लिखेंगे। यहाँ पर बच्चों देखो जीरो के अलावा हमारे पास तीन दो ये भी अंक पड़े हुए हैं यहाँ पर, तो क्या करेंगे हम छः के बाद लगाएंगे दशमलव, छः दशमलव, फिर जितने भी अंक हैं जीरो के अलावा सब लिख लेंगे, जीरो दो तीन, फिर गुणा दस की घात। अब देखिए दशमलव लगाया हमने छः के बाद, दशमलव के बाद हमारे पास अंक हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तीन तेरह और तीन सोलह और तीन उन्नीस और तीन बाईस, तो दस की घात हो जाएगी बाईस। आई पार्ट है पृथ्वी में इतने घन किलोमीटर समुद्र जल है, तो इसको हमें संख्या को लिखना है मानक रूप के अंदर। तो ये हो जाएगा हमारे पास एक दशमलव तीन पाँच तीन। यहाँ पे लिखेंगे हम क्योंकि हमारे पास आगे ज़ीरो के अलावा कोई अंक नहीं है, तो एक दशमलव तीन पाँच तीन। दशमलव हमेशा लगाना हमने एक अंक के बाद, क्यों नहीं तो संख्या हमारे पास हो जाएगी दस से बड़ी। हमें संख्या रखनी है एक और दस के बीच की, तो ये संख्या हमारे पास एक और दो के बीच की है। गुणा दस की घात, घातांक दस की घात के रूप में लिखेंगे अब हम। दशमलव के बाद हमारे पास अंक हैं एक दो तीन, तीन छः और तीन नौ, तो दस की घात नौ घन किलोमीटर। जे पार्ट है, मार्च 2001 में भारत की जनसंख्या इतनी थी। इस संख्या को हमें लिखना है मानक रूप में, एक के बाद लगाएंगे दशमलव जीरो दो सात। अब ये संख्या हमारे पास क्या है, एक और दस के बीच की। गुणा, गुणा में क्या करते हैं हम, दस के घातांक, दस की घात के गुणनफल के रूप में, तो दस की घात कितनी लिखेंगे यहाँ पर, दशमलव के बाद जितने अंक हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो दस की घात नौ।